बार काउंसिल उत्तर प्रदेश के वाइस चेयरमैन जय नारायण पांडे के जरिए जनपद अमरोहा के अधिवक्ता डॉक्टर रविंद्र शुक्ला को कर्मठ और अधिवक्ता हितों के लिए सदैव संघर्षशील अग्रसर भूमिका निभाने के कारण विशेष प्रतिनिधि नियुक्त किया है। आपको बता दें कि जनपद न्यायालय अमरोहा के अधिवक्ता डॉक्टर रविंद्र शुक्ला को बार काउंसिल उत्तर प्रदेश के वाइस चेयरमैन जय नारायण पांडे ने विश्वास जताते हुए विशेष प्रतिनिधि vice chairman bar council Uttar Pradesh मनोनीत किया गया है। डॉक्टर रविंद्र शुक्ला ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाइस चेयरमैन जय नारायण पांडे का धन्यवाद देते हुए यह विश्वास दिलाया कि वह अधिवक्ता हितों के लिए जमीनी स्तर से लेकर विधानसभा, संसद एवं बार काउंसिल उत्तर प्रदेश तक लगातार संघर्ष जारी रहेगा। Pratham TV news India, जनपद अमरोहा, उत्तर प्रदेश।
रविंद्र शुक्ला जी पे बार काउंसिल ने भरोसा करके आपको उत्तर प्रदेश जनपद अमरोहा का अधिवक्ता श्री रविंद्र शुक्ला जी को जो दायित्व दिया गया है, उस दायित्व का निर्वहन करेंगे और किसान युवाओं का आप शोषण नहीं होने देंगे। आप जनपद गजरौला की आवाज़ जनपद से लेके लखनऊ तक बुलंद करेंगे। मैं ऐसी आशा और उम्मीद आपसे करता हूँ कि आप हमेशा किसानों के साथ, युवाओं के साथ, अधिवक्ताओं के साथ कंधे से कंधा मिला के पूरी जोश, पूरे उत्साह, पूरी ईमानदारी के साथ काम करेंगे। मैं और ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि ईश्वर आपको दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की दे, सद्बुद्धि दे। जय हिंद, वंदे मातरम।
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रविंद्र शुक्ला एडवोकेट, जनपद न्यायालय अमरोहा से। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, आज मेरे लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे शुभचिंतकों के लिए, मेरे अधिवक्ता साथियों के लिए बेहद खुशी का दिन है कि बार काउंसिल उत्तर प्रदेश के माननीय वाइस चेयरमैन महोदय माननीय जय नारायण पांडे जी द्वारा मुझे आज विशेष प्रतिनिधि जनपद अमरोहा और मुरादाबाद मंडल का नियुक्त किया गया है। ये मुझे अभी उनका आदेश प्राप्त हुआ है, जिस आदेश के अनुक्रम में मुझे विशेष प्रतिनिधि यहाँ बनाया गया है और मुझसे अपेक्षा की गई है कि अधिवक्ता हितों के लिए, अधिवक्ता अधिकारों के लिए सड़क से लेकर विधानसभा, संसद और बार काउंसिल उत्तर प्रदेश तक संघर्ष किया जाएगा। मैं वाइस चेयरमैन महोदय को ये विश्वास जताता हूँ, ये विश्वास दिलाता हूँ कि सड़क से लेकर विधानसभा, संसद और बार काउंसिल तक लगातार अधिवक्ता हितों के लिए संघर्ष किया जाएगा। किसी भी कीमत पर अधिवक्ताओं और उनके परिवारजनों का उत्पीड़न बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और साथ ही मैं माननीय वाइस चेयरमैन महोदय और उत्तर प्रदेश बार काउंसिल से ये मांग करता हूँ, ये अपेक्षा करता हूँ कि जब भी जनपद अमरोहा के अधिवक्ताओं को, मुरादाबाद मंडल के अधिवक्ताओं को आपकी जरूरत पड़े, आपकी आवश्यकता हो, तो आप हमारे संरक्षक के तौर पर कंधे से कंधा साथ मिलाकर अग्रणी भूमिका निभाएं। सड़क पर हम संघर्ष करेंगे, आप हमारा संघर्ष, हमारे लिए संघर्ष, लखनऊ, इलाहाबाद और विधानसभा तक आप संघर्ष करें, ऐसी मैं अपेक्षा करता हूं। इसी के साथ साथ मैं अपने अधिवक्ता साथियों से, अधिवक्ता समाज से ये अपेक्षा करता हूं कि अधिवक्ताओं का उत्पीड़न होने पर आप लोग एक साथ आगे आएं, अपने अपने क्षेत्र की जिम्मेदारियां आप लोग उठाएं और अधिवक्ताओं का उत्पीड़न ये सुनिश्चित करें कि कोई भी दबंग, कोई भी माफिया या पुलिस प्रशासनिक अधिकारी जो अधिवक्ताओं और उनके परिवारजनों को टारगेट करने की सोच रहा है या मानसिकता रखता है, किसी भी कीमत पर अधिवक्ताओं का उत्पीड़न ना हो सके। ये सब हम सब लोगों को मिलकर, सम्मानित बार के पदाधिकारियों को मिलकर ये सोचने की जरूरत है और कार्य करने की जरूरत है। इसी के साथ साथ वाइस चेयरमैन महोदय, आपका विशेष धन्यवाद कि आपकी आवश्यकताओं और अपेक्षाओं पर मैं हमेशा खरा उतरूंगा और सड़क से लेकर विधानसभा और बार काउंसिल उत्तर प्रदेश संसद तक जितना भी मैं कर सकता हूं, मैं संघर्ष अपने अधिवक्ता समाज के लिए, अधिवक्ता साथियों के लिए संघर्ष जीवन पर्यंत करता रहूंगा, ऐसा विश्वास आपको दिलाता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय अधिवक्ता समाज, जय अधिवक्ता समाज।